तो दोस्तों अस्सलाम वालेकुम, Learn And Earn के यूट्यूब चैनल में खुश आमदीद। हम अपने Data Structure and Algorithm के कोर्स को आगे लेके बढ़ते हैं और आज हम जिस टॉपिक को डिस्कस करने जा रहे हैं वो हमारा टॉपिक है Time Complexity and Big O। तो ये आज का हमारा जो टॉपिक है वो ये है, हम इसको डिस्कस करेंगे, हम देखेंगे Time Complexity क्या होती है, टाइम और बिग ओ क्या चीज़ होती है। तो अगर हम बात करें Time Complexity की, तो हाँ, उससे पहले अगर हम देखें, हमने अपने पिछले लेक्चर्स की अगर बात करें कि हमने अपने पिछले लेक्चर में क्या देखा था, तो हमने अपने पिछले लेक्चर में एक छोटा सा इंट्रो लिया था अपने Data Structure and Algorithm का। हमने देखा था कि जो Data Structure and Algorithm होता है ये बेसिकली क्या हो, Data Structure क्या होता है, हमारा वे ऑफ एक सीक्वेंस होता है कि किस तरह अपने डेटा को अरेंज कर रहे हैं। तो कि मसलन हमने अपने डेटा को, अगर हमें डेटा स्ट्रक्चर्स को एफिशिएंटली यूज़ कर रहे हैं, हम अच्छे तरीके से डेटा स्ट्रक्चर को यूज़ करते हैं, तो डेट्स मीन कि हमारा जो डेटा है वो अच्छी तरह से अरेंज होकर पड़ा हुआ है। जब हमने एग्जांपल ली उसकी, हमने कहा हमारी अगर हम कमरे की एग्जांपल लें तो हर चीज़ एक अवेलेबल जगह में पड़ी हुई थी। और एल्गोरिथम्स हमने देखे थे, algorithm हमने कहा था कि हमारा लॉजिक क्या होता है कि हम अगर चाय बनाना चाह रहे हैं तो वो कौन-कौन से स्टेप होंगे जिस स्टेप को फॉलो करते हुए हम चाय बनाएंगे। तो ये हमारा algorithm था। तो अभी हम algorithm के ही टॉपिक को आगे लेके चलते हैं और उसमें हम देखते हैं Time Complexity क्या होती है। तो Time Complexity ये हमारे पास बेसिकली एक, हम इस, इसमें एक स्टडी करते हैं, टाइम को हमारे स्टडी करते हैं कि हमारे algorithm में कितना एफिशिएंटली हमारे टाइम को यूज़ कर रहे हैं, हमारा जो algorithm है। और ये हमें बताती है, Time Complexity हमें बताती है कि कितने टाइम हमारा algorithm कितना टाइम ले रहा है, हमारा जो इनपुट हमने उसको दिया है उस इनपुट को प्रोसेस करने के लिए हमारा algorithm कितना टाइम ले रहा है। अब ऑब्वियसली बात है, अगर हमने सी प्लस प्लस के कोर्स को आप लोगों ने किया हुआ है तो आप लोगों को ये बात तो पता होगी कि एक प्रोग्राम को करने के 3 से 4 मेथड हैं और उन 3-4 मेथड्स में हम डिफरेंट डिफरेंट एल्गोरिथम्स लगाते हैं और उन एल्गोरिथम्स के साथ साथ एक का algorithm अच्छा वर्क करता है, एक अच्छा नहीं वर्क करता है, एक किसी काम के लिए अच्छा होता है और एक दूसरे काम के लिए। तो हमारा जो algorithm है वो हमारे इनपुट डाटा को प्रोसेस करने में कितना टाइम ले रहा है, वो हमारा Time Complexity होता है। तो मैं घर बैठा हुआ हूँ और मेरे पास कोई काम नहीं करने को, तो मैं सोचता हूँ क्यों ना मैं एक मूवी देख लूँ। मैं मूवी देखने के लिए अपना लैपटॉप ओपन करता हूँ और उस लैपटॉप में मैं देखता हूँ कि मेरे पास इस वक्त कोई भी मूवी अवेलेबल नहीं है और मेरे पास इतना इंटरनेट भी नहीं है कि लाइक मेरे पास जो इंटरनेट का पैकेज है वो मेरा वन जी बी का है और उसमें मैं एक अच्छे एच डी प्रिंट में मूवी डाउनलोड नहीं कर सकता। लेकिन वही मूवी मेरे एक दोस्त को पड़ी हुई है जो मेरे घर से दस किलोमीटर के फासले पे रहता है। तो ये मेरा घर है, इस घर से लाइक तीन किलोमीटर के फासले में मेरा एक और दोस्त है, उसका घर है जिसके पास अच्छी अच्छी मूवीज़ पड़ी हुई हैं और इसका डिस्टेंस है हमारे पास थ्री किलोमीटर का डिस्टेंस है। अब मेरे पास उससे मूवी लेने के दो मेथड हैं। Algorithm अब क्या होता है, algorithm हमारा बेसिकली लॉजिक होता है कि मुझे क्या चाहिए, मुझे चाहिए मूवी। मूवी किसके पास है? मूवी है मेरे इस दोस्त के पास। इस दोस्त के पास मेरे मूवी पड़ी हुई है और मैंने इससे मूवी लेनी है तो मैं किस तरीके से ले सकता हूँ। एक मेथड तो मेरे पास ये रहता है कि अगर मैं यहाँ पे कहूँ मेथड वन और मेथड टू। अब इन दो मेथड में मेरे पास दो तरीके आते हैं कि मैंने मूवी लेनी है तो मैं किस किस मेथड से जाके ले सकता हूँ। पहला मेथड ये आता है कि अगर तो मूवी का साइज़ है छोटा, कि मेरे पास अगर एक जीबी का डाटा है अवेलेबल है, तो मैं अपने दोस्त को कहूँगा कि वो ये मूवी ड्राइव पे अपलोड कर दे अपने पास, कि उसके पास अवेलेबल जो ड्राइव है, गूगल ड्राइव हो गई, उसमें या ड्रॉप बॉक्स में अपलोड वगैरह कर दे और मैं वहाँ से डाउनलोड कर लूँगा। पहला मेथड तो मेरे पास ये आ गया कि मैं इस तरीके से मूवी ले सकता हूँ। और जो सेकंड मेथड है कि मेरे पास एक जीबी से अगर छोटी मूवी आती है तो मैं उसे बाय ले लूँगा, इंटरनेट ले लूँगा, बाय डेटा ले लूँगा। लेकिन अगर मूवी का साइज़ है बड़ा तो मैं क्या करूँगा, मैं अपने दोस्त के घर जाऊँगा और उसके घर जाके वो मूवी ले आऊँगा। अब यहाँ पे Time Complexity क्या होती है, Time Complexity को देखिए, अगर तो मेरे पास ए, एक जीबी का डाटा अवेलेबल है और मेरे इंटरनेट की स्पीड आ रही है like one M B per second speed आ रही है, तो अगर तो मैं उससे जो मूवी ले रहा हूँ वो अगर तो एक एम बी की होती है, वन।
एमबी पर सेकेंड मेरे पास स्पीड आ रही है और मैं उससे मूवी लेता हूँ, वो एक एमबी की है तो मेरे पास एक सेकंड लगेगा उस डाटा को लेने में। लेकिन अगर वो एक जीबी की मूवी है तो मुझे कितना टाइम लगेगा उस एक जीबी की मूवी को लेने के लिए, कितना टाइम एक्वायर होगा, वो मेरे Time Complexity में आते हैं कि जस्ट लाइक एक एमबी की है तो एक सेकंड लग रहा है, वन थाउजेंड एमबी की है तो वन ऑब्वियसली बात है वन थाउजेंड सेकेंड्स लगेंगे। अब वन थाउजेंड सेकेंड्स कितने होते हैं ये आप लोग देख लें, तो अप्रोक्सीमेटली सिक्सटीन मिनट्स लगेंगे मेरे वन जीबी के डाटा को ऑनलाइन लेने में, सिक्सटीन मिनट लग रहे हैं। और दूसरी तरफ मेरा मेथड टू है कि मैं अपने दोस्त के घर जाता हूँ और मैं उसके घर जाके उससे वो डाटा लेके आता हूँ। तो अब अगर हम टाइम की बात करें कि कितना टाइम लगेगा मेरे इस दोनों काम में, अब इसमें मैं फिजिकल विजिट कर रहा हूँ, मैं उसके घर मैं बाइक निकालता हूँ, मैं या फिर पैदल जा रहा हूँ, मैं जिस भी मेथड से जा रहा हूँ, मैं उसके घर जाता हूँ, मैं उसके घर उसको फ़ोन करता हूँ कि यार ये ना एक काम करे, तू ना मैं ये वाली मूवियाँ लेने आ रहा हूँ, इन मूवियों को ना कॉपी करके रख ले अपने पास, इन मूवीज़ को कॉपी करके रख ले, मैं आऊँगा तेरे से आके लेके चला जाऊँगा। अब यहाँ पे मेरे पास जो टाइम है वो मेरे पास एक कांस्टेंट टाइम लग रहा है। मेथड टू में मेरा टाइम कांस्टेंट है कि मैं, मैं मैंने बेशक मैं उससे दस जीबी का डाटा लेना चाह रहा हूँ, बेशक मैं उससे पंद्रह जीबी का डाटा ले लूँ, बेशक मैं उससे तीस जीबी का डाटा ले लूँ, उसने वो डाटा कॉपी करके रख दिया, उसने अपने पास रख लिया वो डाटा। मैं आया, मैंने बाइक निकाली, मेरे पास जो पहला टाइम लगा वो बाइक निकालने में लगा। अगर मैं इसको लेके चलें कि मैं अपने टाइम को अगर काउंट करता हूँ इसमें तो लाइक मेरा एम वन है, एम वन मेरा टाइम लग रहा है जो मैंने तैयार हुआ। ऑब्वियसली बात है मैं कपड़े कुपड़े साफ कपड़े पहनूंगा, अगर मैं अपने दोस्त के घर जा रहा हूँ साफ कपड़े पहनूंगा, क्योंकि अगर मैं गंदे कपड़ों के साथ अपने दोस्त के घर चला जाता हूँ तो मेरी उसकी अम्मी, अम्मी कहेगी कि ये क्या बन के आ गया यार, ये क्या चीज़ आ गई है, कैसे कैसे दोस्त हैं इसके। तो मैं तैयार शैयार होके जाऊँगा, साफ कपड़े पहन के जाऊँगा। अब उन साफ कपड़े पहनने में मुझे टाइम लगेगा, तो वो जो साफ कपड़े पहनने में जो टाइम लग रहा है वो एम वन है। इसी तरह मेरे पास जो दूसरा टाइम मुझे लग रहा है वो मुझे उसके घर जाने में लग रहा है, जो बीच में डिस्टेंस कवर करने का टाइम है वो मेरा एम टू है। तो ये मेरा टाइम एम टू लग गया। फिर अगर मैं तीसरे टाइम की बात करूँगा, मैं उसके घर जाता हूँ, मैं घर जाके बेल बजाता हूँ, मैं उसकी अम्मी आती हैं या अब्बू आते हैं, वो मेरे से कुछ सवालात वगैरह करते हैं, बेटा कैसे हो, बेटा आप क्या कर रहे हो, बेटा ये क्या, ये आपका आजकल क्या हरकतें कर रहा है, कैसी पढ़ाई जा रही है। तो इसमें मेरे पास एक टाइम लगेगा और ये मेरे टाइम जो होंगे ये कांस्टेंट होंगे।
कांस्टेंट टाइम है कि डिस्टेंस भी मेरे दो मेरा और मेरे दोस्त के घर का सेम है, मुझे उसमें आने जाने में भी टाइम सेम टाइम लग रहा है, मुझे तैयार होने में भी एक कांस्टेंट टाइम लग रहा है, और मुझे उसके घर जो उसकी वालदा या उसके वालिद जो सवाल करेंगे उनमें मुझे एक टाइम लग रहा है। फिर मैं अपने दोस्त के पास जाता हूँ और मैं उससे जाके उससे हार्ड ड्राइव पकड़ता हूँ जिसमें उसने मूवीज़ को कॉपी किया हुआ है, वो मेरा टाइम एम फोर है। अब उसने डाटा कॉपी करके रखा हुआ है, मुझे इसके के मैं उसमें दस जी बी डाटा लूँ, मैं पंद्रह जी बी डाटा लूँ, मैं एक जी बी डाटा लूँ, मुझे टाइम सेम लग रहा है, कॉपी हुई पड़ी हुई है, मैंने जाना है, दो मिनट लगने हैं, तीन मिनट लगने हैं, मैंने उससे हार्ड ड्राइव लेनी है और लेके आ जाना है। दो से इतने मिनट लग रहे हैं, तीन मिनट लग रहे हैं, वो मुझे लगने ही लगने हैं कि मैं अगर कॉपी करने के टाइम को निकाल दूं, उसने कॉपी करके रखी हुई है, तो मुझे उतना टाइम कांस्टेंट टाइम लग रहा है। तो अब ये एक मेरे पास अगर बड़ा डाटा है तो मैं इस मेथड से ले आऊँगा। अब अगर हम मेथड वन जो हमारा algorithm वन हम क्रिएट कर रहे हैं, जिसमें मैं गूगल से उस, उसे कहता हूँ कि तुम जीमेल में ये चीज़ें अपलोड कर दे और मैं वहाँ से डाउनलोड कर लूँगा। अब यहाँ पे मेरे पास जो टाइम लगेगा, यहाँ पे टाइम लगेगा, यहाँ पे मेरे पास सबसे पहले जो टाइम लग रहा है, कब पीसी ऑन कर रहा है, ऑफ कर रहा है, उसका टाइम लग रहा है कि दो, यहाँ पे दो टाइम लगेंगे, एक कंप्यूटर तैयार करने में कि कंप्यूटर ऑन करने पे टाइम लगेगा, हैं, और ये टाइम मेरे पास कौन सा टाइम आ जाएगा, इसमें मेरे पास कोई टाइम नहीं होगा। अब ये, ये टाइम एक ही दस दफ़ा लैपटॉप ओपन करे, ये कांस्टेंट टाइम लगना है, ये नहीं कि उसने आ, अभी लैपटॉप ऑन किया मैंने तो दस सेकंड लग रहे हैं, फिर दोबारा ऑन करेगा तो पंद्रह सेकंड लगेंगे, कांस्टेंट टाइम लगेगा, वो जितनी मर्जी दफ़ा लैपटॉप ऑन ऑफ कर रहा है। तो ये जो टाइम होगा ना कि उसका लैपटॉप ऑन करने से और उसको जो वो आ, मेरी मूवी की फाइल है उसको ड्राइव पे अपलोड कर रहा है, उस पर एक टाइम लग गया, ये वो टाइम आ गया एम वन। और जो दूसरी तरफ एम टू है वो मेरे पास वो वाला टाइम होता है जिस टाइम पे मैं वो उस फाइल को गूगल से डाउनलोड कर रहा हूँ, ड्राइव से डाउनलोड कर रहा हूँ। अब वो टाइम क्या है, वो टाइम मेरे इनपुट के साइज पे डिपेंड कर रहा है। यहाँ पे मेरे इनपुट के साइज पे टाइम डिपेंड नहीं कर रहा फिजिकल में, लेकिन वर्चुअल में जो कि मैं ड्राइव से ले रहा हूँ, इंटरनेट के थ्रू कर रहा हूँ, उसमें मेरा जो इनपुट का साइज है वो उससे मेरा टाइम, उस पर मेरा टाइम डिपेंडेंट है कि लाइक अगर पाँच सौ एम बी की फाइल है तो वो आठ मिनट के अंदर डाउनलोड हो जाएगी, अगर मेरा एक एम बी पर सेकंड के हिसाब से इंटरनेट आ रहा है। लेकिन अगर एक जी बी की फाइल है तो उसको अप्रोक्सीमेटली सोलह मिनट लग रहे हैं, सोलह से सत्रह राउंड अबाउट मिनट लगेंगे डाउनलोड होने में। अगर मैं दो जी बी की फाइल ले रहा हूँ तो उसको बत्तीस मिनट लग रहे हैं, थर्टी टू मिनट्स लगेंगे डाउनलोड होने में। तो यहाँ पे ही मेरा टाइम मेरे इनपुट साइज पे डिपेंड हो रहा है जो मेरा वर्चुअल है। तो अब अगर हम इसी फॉर्मूले को लेके, इसी मेथड को लेके आगे चलते हैं, अगर हम इसी तरीके को आगे लेके चलें तो हमारे पास क्या होगा कि यहाँ पे अगर हम एक और लेते हैं, कांस्टेंट लेते हैं कि एन क्या है, एन हमारे पास साइज ऑफ फाइल है, जो फाइल मैं लेने जा रहा हूँ, जो मूवी है या अगर कोई गेम लेने चाह रहा हूँ, जो भी है वो साइज ऑफ फाइल है एन। अब हमने देखना है इस साइज ऑफ फाइल का मेरे टाइम पे क्या रिलेशन क्या है, इस साइज ऑफ फाइल का मेरे टाइम के साथ। साइज ऑफ फाइल एन है, तो अब इस फिजिकल मेथड में साइज ऑफ फाइल जो भी हो मेरा टाइम कांस्टेंट है, तो मुझे कोई कहता है कि इसको nth टर्म में आप अपने टाइम को कैलकुलेट करो फिजिकल वाले में, तो टाइम टी आ गया मेरे पास। टाइम को मैंने फिजिकल वाले में अगर करना है तो मैं क्या करूँगा, मैं लिखूँगा एम वन, क्योंकि टाइम मेरा कांस्टेंट है, ज़्यादा डिपेंडेंट नहीं है, मेरी जो इनपुट क्या है वो मेरे टाइम पे डिपेंडेंट नहीं हो रही, तो एम वन के साथ मैं जो एन होगा मेरा साइज ऑफ फाइल उसको पावर ज़ीरो ले लूँगा, वन। आपको ये बात पता होगी किसी की भी नंबर की अगर पावर ज़ीरो होती है तो वो वन के इक्वल होता है, वो एक कांस्टेंट होता है। तो बाकी मैं इसको इससे ही लेके चलता हूँ M two, M two, M three, M four. तो अगर मैं इस टाइम को एन की टर्मिनोलॉजी में डिफाइन करूं, एक्सप्लेन करूं, तो ये कुछ इस तरह आएगा एम वन एन की पावर ज़ीरो। तो मेरा जो टाइम होगा वो एक कांस्टेंट टाइम मेरा लग रहा है, मेरा कोई टाइम ज़्यादा नहीं लगेगा, एक कांस्टेंट टाइम मेरा इसमें लगेगा इस काम को करने में। तो यहाँ पे मेरा जो टाइम है वो कांस्टेंट आ, आ जाएगा कि मेरा जो बिग ओ है। अब बिग ओ क्या चीज़ है, अगर हम बिग ओ को डिस्कस करें तो मैं आपको इसका बताता हूँ। हमने Time Complexity को देखा कि हमारा अगर जो साइज ऑफ फाइल है, जो साइज ऑफ हमारे प्रोग्राम का साइज है, वो अगर तो हमारे जो टाइम पे डिपेंड कर रहा है तो फिर तो हमारा जो बिग ओ है वो कौन सा यूज़ हो रहा है। बिग ओ बेसिकली हमारे पास एक नोटेशन है जिसको हम यूज़ करेंगे, जिसमें हम कह, कह देते हैं कि बिग ओ हमारे बेसिकली क्या बिग ओ बताता है, बिग ओ हमारा बताता है कि हमारे input size, size of file का, कि हमारे इस पूरे प्रोग्राम का टाइम के साथ क्या रिलेशन है, वो हमारा बिग ओ डिफाइन कर रहा होता है। इसको हम आगे इसमें डीप डाइव करेंगे, अभी इसका आपने छोटा सा इंट्रो ले लेना है, दे रहा हूँ मैं आपको कि हमारे जो प्रोग्राम का उसका हमारे टाइम के साथ क्या रिलेशन है, ये हमारा बिग ओ की नोटेशन हमें बताएगी।
तो अगर हम बिग ओ में देखें तो हमारे जो ये वाला सिनेरियो है, फिजिकल वाला सिनेरियो, इसमें जो हमारी साइज ऑफ फाइल है ये कांस्टेंट जा रही है कि अगर मैं हमारा बिग ओ जो इसमें मेरा सबसे बड़ी नोटेशन है एन की पावर ज़ीरो है, जो हमारी साइज ऑफ फाइल में सबसे बड़ी नोटेशन है वो एन की पावर ज़ीरो आ रही है, तो एन की पावर ज़ीरो जो मेरी बिग ओ की वैल्यू है वो मेरी आ जाएगी वन। अब जो ये वन है ये मेरी all over the program constant रहेगी वैल्यू। तो इस सिनेरियो में मेरी बिग ओ मेथड टू के सिनेरियो में मेरा जो बिग ओ है ये मेरा कांस्टेंट आ रहा है, बिग ओ मेरा कांस्टेंट आ रहा है। और कांस्टेंट जो हमारा बिग ओ होता है इसमें अब हमारे बिग ओ के अंदर भी डिफरेंट जो सिनेरियोज आए हैं, लाइक हमारे पास आए थे बिग ओ के अंदर आया था कांस्टेंट टाइम, कांस्टेंट हमारे पास टाइम आया था। उसके बाद हमारे पास लीनियर टाइम आया था बिग ओ के अंदर, और फिर हमारे पास क्वाड्रेटिक आ जाता है, लॉगरिथमिक आ जाता है। इससे हमारे पास डिफरेंट सिनेरियोज आए थे हमारे बिग ओ के अंदर। लेकिन अभी अगर हम कांस्टेंट टाइम का जिक्र करें, जो हम कांस्टेंट सिनेरियो टू में कह रहे हैं कांस्टेंट टाइम लग रहा है, तो जो हमारा कांस्टेंट टाइम होता है ये हमारा तब आता है, हम कह सकते हैं कि हमारा जो algorithm है उसका कांस्टेंट टाइम है जब हमारा जो बिग ओ की वैल्यू ओ के ओ इंटू वन आ जाएगी। ओ इंटू वन का मतलब है कि हमारा जो टाइम है वो कांस्टेंट आ रहा है और हमारा जो इनपुट साइज है, हमारी फाइल का इनपुट साइज है, वो हमारे टाइम पे डिपेंड नहीं कर रही। It's not dependent on our time, time our file is not dependent upon time. अब जो मेथड वन है इसमें हमारी जो फाइल है कि अगर वन जी बी की फाइल है तो सिक्सटीन मिनट है, अगर टू जी बी की फाइल है तो थर्टी टू है, अगर फाइव हंड्रेड एम बी की फाइल हम, हम ले लेते हैं तो इसमें हमारे पास आ जाते हैं एट मिनट्स लगेंगे हमारे इस डेटा को ट्रांसफ़र होने में। तो अब इसमें हमारे पास सिनेरियो क्या आता है, इसमें हमारा जो टाइम होता है, जो फाइल का साइज़ होता है वो हमारे टाइम पे डिपेंड कर रहा होता है। तो अब अगर मैं इसमें आपको लेके चलूँ तो इसमें हमारे पास कुछ इस तरह का सिनेरियो बन जाता है कि लाइक हमारे पास ये एक M1 है, M1 के साथ जो हमारा जो साइज ऑफ फाइल है कि इसमें हमारे पास आता है n की पावर ज़ीरो, और दूसरा पहला टाइम हमारे पास लगा है कौन सा, जो हमारे पीसी को तैयार करने में इंटरनेट वगैरह पीसी को ए, अपने ड्राइव को ओपन करने तक जो टाइम लगा, ये हमारा एक टाइम है कि हमने अपना पीसी ऑन किया, पीसी ऑन करके हमने पासवर्ड वगैरह लगाया, फाइल ब्राउज़र ओपन किया, ब्राउज़र ओपन करके हम अपनी ड्राइव तक गए और ड्राइव को ओपन किया, तो ये हमारा एक टाइम लगा। जो दूसरा टाइम हमारा लगा वो लगा कि कितने मिनट पे हमारी वो फाइल डाउनलोड हो रही है। अब वो हमारी किस तरह होगी, हमारी होगी एन ओवर में एम टू के एम बी पर सेकंड के हमारे पास कितना टाइम लग रहा है वो हमारा ये है। अगर मैं वन ओवर एम टू को ले लूँ एल के इक्वल, तो ये हमारा जो टाइम लगता है वो हमारा लगेगा, यहाँ पे अगर मैं चलूँ एम वन एन ज़ीरो और M two N raise to power one. अब जहाँ पे हमारे पास कांस्टेंट सबसे बड़ी वैल्यू जो ओ की वैल्यू सबसे बड़ी एन की वैल्यू थी वो एन की रेस टू पावर ज़ीरो थी, तो हमारा इसमें एन रेस टू पावर ज़ीरो की वैल्यू क्या होगी, एन रेस टू पावर ज़ीरो की वैल्यू वन हो जाती है, किसी भी चीज़ की पावर ज़ीरो हो तो वन हो जाती है। तो यहाँ पे हमारी बिग ओ वन थी और यहाँ पे हमारी जो सबसे बड़ी एन की पावर है वो हमारे पास वन आ गई है। तो यहाँ पे जो हमारी ओ की वैल्यू आ जाएगी वो हमारी आ जाएगी O raise to power N आ जाएगी। तो O raise to power N पे अगर हम चलते हैं तो उसमें हमारा जो टाइम आएगा वो लीनियर टाइम आएगा कि इसमें हमारी मेथड वन में algorithm में हमारी ओ की वैल्यू आ रही है एन। अगर आप लोगों को ये कंफ्यूज हो रहा है, कंफ्यूजन हो रही है, समझ नहीं आ रही, तो आप थोड़ा सा पीछे करके देखें तो आपको समझ आ जाएगी, या फिर इसके साथ साथ मेरी अगली वीडियो जो है उसको देखेंगे तो आपको क्लियर हो जाएगा, क्योंकि अगली वीडियो में हम इसमें डीप डाइव करेंगे और इन बिग ओ को जो हमारी ये नोटेशंस हैं बिग ओ वगैरह इनको डिस्कस करेंगे इन डिटेल। तो ओ की पावर जब हमारे पास एन आ जाएगी तो ये मेरा आ जाएगा लीनियर टाइम। इसमें मेरा टाइम डिपेंड कर रहा है मेरे इस साइज ऑफ फाइल के ऊपर। तो लीनियर टाइम आ गया और यहाँ पे मेरा कांस्टेंट टाइम आ गया। अब लीनियर टाइम क्या होता है, हम कह सकते हैं कि हमारा जो algorithm है उसका लीनियर, लीनियर टाइम वो कंज्यूम कर रही है जब जो टाइम हमारा जो लग रहा है फाइल को डाउनलोड करने में या इनपुट फाइल को प्रोसेस करने में, वो इंक्रीज होता जा रहा है with the length of input, कि जैसे जैसे हमारी इनपुट इंक्रीज हो रहा है हमारा टाइम भी इंक्रीज होता जा रहा है। तो ये तो हमारा बिग ओ में आ गया कि लीनियर क्या टाइम क्या होता है और कांस्टेंट टाइम क्या होता है। अब लीनियर और कांस्टेंट टाइम को अगर हम ग्राफ के थ्रू देखें या कह दें कि इसकी विजिबिलिटी को देखें तो हमारे पास किस तरह इनका ग्राफ शो होगा। तो हमारे पास ग्राफ कुछ, अगर हम ग्राफ को लेके चलें तो ये हमारे पास एक ग्राफ ग्राफ है और इस ग्राफ में जो हमारा साइज था, साइज ऑफ फाइल एन, ये हमारा साइज ऑफ फाइल आ जाता है। जो साइज ऑफ फाइल कहने की बजाय अगर हम इसको प्रोग्राम के सेंस में लें तो हम कह देंगे साइज ऑफ इनपुट। और दूसरी तरफ यहाँ पे अगर हम कहते हैं कि टाइम हमारा कितना लग रहा है इस साइज ऑफ इनपुट को प्रोसेस करने में, हमारा कितना टाइम लग रहा है। तो जब हमारे पास जो कांस्टेंट वैल्यू होगी, जो हमारे पास सिनेरियो 2 था कि हमारी जो वैल्यू बिग ओ की वैल्यू आ रही थी, बिग ओ हमारे पास जब 1 आ रहा था कि हमारा जो टाइम है वो कांस्टेंट है, तो हमारे पास कुछ इस तरह वैल्यू आएगी 0 1 2, तो हमारे पास एक कांस्टेंट टाइम आएगा। ये हमारा सिनेरियो 1 है, इसको मैं कहता हूँ एल्गो 1। लेकिन जो हमारा दूसरी थी लीनियर वाली, उसमें हमारे पास बिग ओ की वैल्यू आ रही थी एन, और ये हमारी लीनियर इंक्रीज कर रही थी कि इसमें हमारे पास जो ग्राफ बनेगा वो कुछ इस तरह बनेगा। हमारा ग्राफ लीनियरली इंक्रीज कर रहा है, जैसे जैसे हमारी जो साइज ऑफ इनपुट इंक्रीज कर रहा है हमारा टाइम भी इंक्रीज करता जा रहा है। अगर हमारा जो साइज ऑफ इनपुट डिक्रीज करेगा हमारा टाइम भी डिक्रीज करेगा। अब इसको अगर हम आपस में कंपेयर करें अपने इस टाइम को, तो हम एक वक्त तक सोचेंगे कि हमारा जो ये वाला algorithm 1 है ये अच्छा काम कर रहा है, लेकिन जब हमारा कह लेते हैं ऊपर जाएंगे साइज ऑफ टाइम को हम दूसरी तरफ लेके चलेंगे तो हम सोचेंगे कि हमारा जो algorithm 2 है वो सही तरह काम कर रहा है। लेकिन आपने सोचना है कि आपके सिनेरियो में कौन सा algorithm कैसे का, काम करेगा, उसमें आपने दो चीज़ों को देखना है। जब भी हम algorithm बनाते हैं तो हम दो चीज़ों को देखते हैं। एक चीज़ होती है हमारा जो टाइम है कितना कंज्यूम कर रहा है, और दूसरी चीज़ होती है कि हमारी मेमोरी कितनी कंज्यूम हो रही है। हम इन दोनों चीज़ों को जब देखते हुए अपना एक प्रोग्राम बनाते हैं जो हमारा Time complexity को देखते हुए कि मिनिमम टाइम यूज़ करे और मैक्सिमम रिजल्ट दे हमें। इसी तरह मिनिमम हमारी स्पेस इन यूज़ करे और मैक्सिमम रिजल्ट दे। तो ये हमारे इस कोर्स का एक और इस जो टॉपिक है जो हमने कवर करना है वो ये है कि डेटा स्ट्रक्चर्स को किस तरह हम अरेंज करेंगे। तो आज के लिए इतना ही। हम आने वाली वीडियोस में देखेंगे बिग ओ को इन डिटेल देखेंगे। तो अभी तक के लिए इतना ही, तब तक मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए खुदा हाफिज़।